नमस्कार, मैं हूं अर्चना, आप देख रहे हैं Prime tv. वक्त हो गया है खबर दोपहर का। हरियाणा की राजनीति में सबसे जोरदार दिलचस्प ट्विस्ट ये है कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के संभावित गठबंधन को लेकर चर्चाओं का बाजार पूरी तरह से गर्म है। हर तरफ आप और कांग्रेस के मिलकर हरियाणा में चुनाव लड़ने की खबरें चल रही हैं, लेकिन haryana congress के दिग्गज नेता और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा आपके साथ गठबंधन के पक्ष में दिखाई नहीं देते हैं। लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद से ही भूपेंद्र सिंह हुड्डा कई बार इस बात को कह चुके हैं कि कांग्रेस पूरे राज्य के अंदर सभी 90 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ेगी। लोकसभा चुनाव के नतीजों से भूपेंद्र सिंह हुड्डा जोश में थे और हरियाणा की सियासत की नब्ज समझने वाले इस जाट नेता ने कई बार ये खुलकर कहा कि पार्टी विधानसभा चुनाव में किसी भी तरह का गठबंधन नहीं करेगी। लेकिन बीते दो दिनों में टीवी से लेकर अखबारों और सोशल मीडिया में इस तरह की खबरें चलने लगी कि कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष rahul gandhi चाहते हैं कि हरियाणा में आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन हो जाए। बता दें कि पिछले दो दिनों से rahul gandhi को लेकर ये खबरें आ रही थी कि वो आपके साथ गठबंधन करना चाहते हैं और rahul gandhi इस मामले को लेकर बेहद गंभीर भी दिखाई दे रहे हैं। जब उन्होंने आम आदमी पार्टी से बातचीत के लिए चार सदस्यों की कमेटी बना ली। इस कमेटी में पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव केसी वेणुगोपाल के अलावा पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, प्रदेश प्रभारी दीपक बाबरिया और haryana congress के अध्यक्ष चौधरी उदयभान को भी शामिल किया गया। rahul gandhi की कोशिश है कि गठबंधन करके चुनाव मैदान में उतरा जाए, जिससे बीजेपी को सत्ता से बाहर कर दिया जा सके, लेकिन पार्टी के लिए मुश्किल अपने हैवीवेट नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा को मनाने की है। बता दें कि समाजवादी पार्टी भी हरियाणा में दो से चार सीटें चाहती है, लेकिन हुड्डा को इस बात का भरोसा है कि हरियाणा में कांग्रेस अकेले ही चुनाव जीत सकती है, उसे किसी के साथ भी गठबंधन करने की जरूरत नहीं। हरियाणा और दिल्ली की राजनीति से आ रही खबरों के मुताबिक हुड्डा ने कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व को अपनी राय बता दी है, लेकिन rahul gandhi विपक्ष की एकजुटता चाहते हैं। rahul gandhi हरियाणा में आपके गठबंधन के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। वो गठबंधन इस वजह से करना चाहते हैं कि अगर ये गठबंधन हो जाए तो इस बार हरियाणा से भाजपा का पत्ता बिल्कुल सही, बिल्कुल साफ कर दिया जाए। लेकिन वही आपको बता दें कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा का ये मानना है कि हरियाणा में जो माहौल चल रहा है उसको देखते हुए ये जरूरी है कि कांग्रेस यहाँ पे चुनाव अकेले दम पर भी लड़ सकती है। rahul gandhi का मानना है कि हमें आपके साथ गठबंधन करना चाहिए, तो वही आपको बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा का ये मानना है कि अगर कांग्रेस 90 की 90 सीटों पर चाहे तो अकेले ही चुनाव लड़ सकती है और जीत सकती है, उसे किसी के भी गठबंधन की आवश्यकता नहीं है। पिछले कई दिनों से ये चर्चा चल रही थी, आपको बता दें, लेकिन खबर अब ये आई है कि rahul gandhi ने पूरी तरीके से ये मन बना लिया है कि उन्हें आपके साथ गठबंधन करना है। लेकिन वही बात करें कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा की, तो वो इस गठबंधन के लिए तैयार बिल्कुल नहीं है। उन्होंने पार्टी को अपनी राय पहले ही दे दी है कि मैं इसके लिए तैयार नहीं हूँगा, लेकिन अब सबसे बड़ी चुनौती कांग्रेस के लिए ये है कि वो अपने ही लोगों को मनाए इस गठबंधन के लिए। वही बता दें कि समाजवादी पार्टी भी हरियाणा में 204 सीटें अपने लिए चाहती थी, लेकिन हुड्डा को इस बात का भरोसा है, वो सपा को भी हरियाणा में सीटें देने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उन्हें भरोसा है इस बात का कि वो इस बार अकेले ही चुनाव जीत सकती हैं, उसे किसी के गठबंधन की जरूरत नहीं है। हरियाणा और दिल्ली की राजनीति से आ रही खबरों के मुताबिक हुड्डा ने कांग्रेस के केंद्रीय नेतृत्व को अपनी राय दे दी है कि हमें किसी भी कीमत पे किसी के साथ गठबंधन नहीं करना है। बता दें कि हरियाणा में इन दिनों किसान आंदोलन चल रहा है, जो भाजपा के लिए, जो भाजपा को बिल्कुल ही नकार रहे हैं, भाजपा के बिल्कुल भी सपोर्ट में नहीं है किसान, किसान वर्ग, लेकिन इसी का फायदा उठाना चाहते हैं कांग्रेस के हुड्डा। इसी पे आगे जानकारी देने के लिए हमारे सहयोगी शहबाज हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शहबाज, हरियाणा की सियासत में ये बराबर खबरें आ रही थी कि जो, अ, हुड्डा है वो नहीं चाहते थे कि किसी के साथ भी गठबंधन हो। क्या ये लगता है कि जो किसानों की नाराजगी है भाजपा को लेकर, उसी की वजह से ये भरोसा है इन्हें कि गठबंधन की जरूरत नहीं, वो अकेले ही यहाँ पे सरकार बना लेंगे?
जी बिल्कुल, जैसे ही विधानसभा की तारीखों का हरियाणा में ऐलान होता है उससे पहले ही भूपेंद्र हुड्डा सरीखे नेता ये ऐलान कर देते हैं कि कांग्रेस को राज्य में किसी भी तरीके के गठबंधन की जरूरत नहीं है। और हाल ही में जो विधानसभा लोकसभा का जो रिजल्ट आया उससे कहीं ना कहीं कांग्रेस के जो हौसले हैं वो बुलंद होते नजर आ रहे हैं। हमने देखा था साल 2019 के हरियाणा लोकसभा के चुनाव के जब नतीजे आए थे तब कांग्रेस जो है वो शून्य पर सिमट गई थी, लेकिन उसी शून्य से बढ़कर कांग्रेस ने इस बार पांच सीटों पर अपनी विजय हासिल की है। इसी के चलते जो भूपेंद्र हुड्डा हैं वो इस बात को लेकर आश्वस्त हैं कि कहीं ना कहीं हरियाणा विधानसभा में कांग्रेस को इस बार किसी भी तरीके के गठबंधन की जरूरत नहीं है। इसीलिए लगातार भूपेंद्र हुड्डा जो है rahul gandhi की बातों को नकारने की पूरी तरीके से कोशिश कर रहे हैं। लेकिन rahul gandhi ने इस पूरे मसले के लिए चार सदस्यीय कमेटी बनाई है, जिसमें केसी वेणुगोपाल समेत भूपेंद्र हुड्डा को भी रखा गया है और साथ ही दो सीनियर लीडर ऐसे हैं जो आम आदमी पार्टी और कांग्रेस में गठबंधन की जो कवायद है और उसमें होने वाले जो सीट बंटवारे को लेकर जो फैसला होना है उसको पूरा तालमेल बिठाने की कोशिश करेंगे, ये जो कमेटी इन्होंने बनाई है। जी।
लेकिन एक तरफ rahul gandhi ये पूरी तरीके से मन बना चुके हैं कि उन्हें आपके साथ गठबंधन करना है, दूसरी तरफ भूपेंद्र सिंह हुड्डा का ये मानना है कि हमें गठबंधन की जरूरत ही नहीं है। तो क्या लगता है ऐसे में भूपेंद्र सिंह की ना होने के बावजूद भी rahul gandhi गठबंधन कर सकेंगे?
देखिए, rahul gandhi जो है इस वक्त अपने सीनियर लीडर जितने भी पार्टी के हैं उनसे बातचीत करते हैं, उनसे वार्ता करते हैं, बैठक करते हैं, उसके बाद कोई भी तरीके के फैसले को वो मोहर लगाते हैं। अब ये Haryana विधानसभा चुनाव है, साफ तौर पर कांग्रेस की तरफ माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि बीजेपी की तरफ से भी एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है, लेकिन इस बार कांग्रेस को कहीं ना कहीं ये पूरी उम्मीद है कि इस बार वो सत्ता में वापस लौटकर हरियाणा में आ सकती है। अब
क्या लगता है कि ये जो पूरा, अ, माहौल है, जो लगता है कि भाजपा इस बार हरियाणा से साफ हो जाएगी, ये कहीं ना कहीं किसानों की वजह से ही है जो किसान आंदोलन चल रहे हैं?
जी, कहीं ना कहीं हरियाणा एक किसान आंदोलन को लेकर हमेशा से चर्चा में रहा है और पिछले 200 दिनों की बात करें जो शंभू बॉर्डर पर किसान जो अपने आंदोलनरत हैं, तमाम उनकी मांगे हैं जिसकी वजह से हरियाणा में एक किसान एक बहुत बड़ा मुद्दा इस विधानसभा चुनाव में और पिछले लोकसभा चुनाव जो अभी हाल ही में संपन्न हुए हैं उसमें बनकर उभरा है। और कहीं ना कहीं किसान की जो तादाद है वो हरियाणा में जाटलैंड और किसानों की जो तादाद है सब किसानी पर ही निर्भर है हरियाणा में। इसीलिए हरियाणा में किसान एक बहुत मजबूत फैक्टर है इस बार का सबसे मजबूत फैक्टर। और उसके बाद अगर हरियाणा में कोई दूसरी चीज है जो बीजेपी को सत्ता से दूर कर सकती है तो वो है वहां की उस राज्य की बेरोजगारी दर। हरियाणा में इस वक्त बेरोज, बेरोजगारी का जो दर है वो काफी बढ़ चुका है और हरियाणा में रोजगार की काफी कमी है। ऐसे में बीजेपी कहीं ना कहीं इस पूरे मुद्दे पर बैकफुट पर नजर आ रही है। और वहीं कांग्रेस की अगर बात की जाए तो कांग्रेस के वोट शेयर, वोट शेयर ये बता रहे हैं लोकसभा में, जो लोकसभा में अभी उसको वोट शेयर में जो बढ़ोतरी हुई है तो कहीं ना कहीं ये विधानसभा चुनाव की तरफ उसके लिए अच्छे संकेत नजर आ रहे हैं।
जी।
वहीं अगर भारतीय जनता पार्टी की बात की जाए तो साल 2019 में जो वोट शेयर थे उससे करीबन करीब 10-12 प्रतिशत वोट शेयर भारतीय जनता पार्टी के गिरे हैं।
जी।
ये काफी बड़ा आंकड़ा हो जाता है, बारह, बारह पंद्रह परसेंट अगर वोट शेयर आपका किसी राज्य से घट रहा है तो इसका मतलब ये साफ दिखाई पड़ रहा है कि कहीं ना कहीं बीजेपी की जो स्थिति है वो डामाडोल है। लेकिन rahul gandhi चाह रहे हैं कि ज्यादा से ज्यादा सीटों को जीता जा सके, कहीं कोई चूक ना रह जाए, इसलिए वो आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन करना चाह रहे हैं।
जी।
क्योंकि 2019 में कांग्रेस अकेले चुनाव लड़ी थी तो शून्य पर आई थी। उसके बाद लोकसभा के चुनाव जब घोषणा होती है, फिर लोकसभा का जो चुनाव है वो हरियाणा में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी मिलकर लड़ती है। हालांकि 9 सीटों पर कांग्रेस ने चुनाव लड़ा था और एक सीट केवल कुरुक्षेत्र की आम आदमी पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष सुशील गुप्ता, उनको दिया गया था। लेकिन उस एक सीट की बात नहीं है, आम आदमी पार्टी लोकसभा के चुनाव अलग होते हैं, उसकी गुणा गणित अलग होती है, विधानसभा की गुणा गणित अलग होती है।
जी।
ऐसे में आम आदमी पार्टी हरियाणा के विधानसभा चुनाव में ज्यादा सीटों की मांग करती हुई नजर आ रही है। इसी सीट के पशोपेश की स्थिति जो बनी हुई है उसी को लेकर जो है मसला हल नहीं हो पा रहा है। और भूपेंद्र हुड्डा से जब राहुल गांधी ने पूछा कि हम आखिर वहां गठबंधन क्यों नहीं कर रहे हैं, तो भूपेंद्र हुड्डा ने उनसे, राहुल गांधी से साफ ये बोला था कि आम आदमी पार्टी ने सीटों की डिमांड ज्यादा की है।
जी।
जी
हाँ शहबाज, लेकिन जहां तक बात यह है कि अब सपा ने भी हरियाणा में अपने लिए एक दो सीटें मांगी हैं, लेकिन जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा वो इसके लिए भी तैयार नहीं है। लेकिन कांग्रेस को तो ये समझना चाहिए कि उत्तर प्रदेश में आज जो कांग्रेस की सीटें बची है, कहीं ना कहीं जो यूपी की नतीजे आए हैं इसके बाद से सपा भी हकदार होती है हरियाणा पे सीटें पाने के लिए।
जी बिल्कुल, किसी आ, किसी भी पार्टी के लिए गठबंधन धर्म का जो पालन है वो करना अनिवार्य हो जाता है। साफ तौर पर देखा जाए कि कांग्रेस का सूपड़ा पूरी तरीके से उत्तर प्रदेश में साफ हो चुका था।
जी।
कहीं ना कहीं अगर संजीवनी देने का अगर काम किया है तो वो समाजवादी पार्टी ने ही काम किया है। जो सालों का सूखा था, जो कांग्रेस कभी जीरो और एक सीट पर सिमट जाती थी, उसको समाजवादी पार्टी ने ही धार दी और समाजवादी पार्टी के वोट बैंक कह लीजिए, उसी के बल पर ही कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में इतनी सीटें जीती हैं।
जी।
वो कई सालों बाद ऐसे रिजल्ट कांग्रेस को देखने को मिले थे। जो कांग्रेस काफी दिन से सियासी जमीन की तलाश उत्तर प्रदेश में कर रही थी और जिसकी तलाश पिछले चुनाव में प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी की, लेकिन वो कहीं ना कहीं अहम रोल नहीं निभा पाई, या ये कह लीजिए कि वो अपनी धार को इतना नहीं दे पाई कि उत्तर प्रदेश में वोट कन्वर्ट हो, हो पाते कांग्रेस के।
जी। जी।
इस बार के जो वोट कन्वर्ट कांग्रेस में हुए और कांग्रेस को जितनी सीटें लोकसभा में मिली, तो कहीं ना कहीं ये गठबंधन की वजह से ही हुआ है। इसलिए राहुल गांधी जैसे सरीखे नेता ये बात समझ रहे हैं कि गठबंधन का कितना पालन करना चाहिए, इसीलिए भूपेंद्र हुड्डा पर वो प्रेशर बना रहे हैं कि आप आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन का विचार विमर्श करिए।
जी।
और भूपेंद्र हुड्डा ने जब साफ मना कर दिया तो राहुल गांधी ने इसको लेकर एक कमेटी बनाई है। अब कमेटी चार सदस्य की जो कमेटी बनी है वो कमेटी एक रिपोर्ट बनाएगी और रिपोर्ट पेश करेगी मल्लिकार्जुन खड़गे के पास और राहुल गांधी के पास, जिसमें शीर्ष नेता ये विचार करेंगे कि कितनी सीट दी जानी चाहिए और कितनी सीट पर कांग्रेस लड़ेगी।
जी। जी शहबाज, लेकिन हरियाणा में बीजेपी की जो स्थिति है वो बेहद ही खराब है, जैसा कि आपने बताया कि बेरोजगारी और सबसे अहम मुद्दा है किसान मोर्चा को लेकर। तो क्या लगता है कि भाजपा अब अपनी स्थिति सुधारने के लिए यहाँ पे क्या करेगी?
देखिए, भाजपा ने इस अभी देखा जाए तो चुनाव से पहले ही यहाँ पर मुख्यमंत्री का चेहरा बदल दिया। ठीक है, मुख्यमंत्री का चेहरा बदलने के बाद उन्होंने सैनी समुदाय से आने वाले एक चेहरे को चुना जो सैनी समुदाय से आते हैं। हालांकि सैनी समुदाय की जो संख्या है वो हरियाणा में ज्यादा नहीं है, केवल दो दशमलव कुछ प्रतिशत ही सैनी हरियाणा में है। ऐसे में भाजपा अपना ये भाजपा ने ये इस तरीके से सोच के चला था कि वो हर वर्ग का खास ख्याल रखती है, लेकिन जो नाराजगी है लोगों की वो सालों साल से वो नाराजगी चली आ रही है। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की कोई भी चाल इस वक्त हरियाणा में सही साबित नहीं होती दिखाई दे रही है। इसको लेकर अमित शाह ने भी कई बैठकें की हैं। अमित शाह ने भी हरियाणा को लेकर जो है एक रिपोर्ट तैयार करने के लिए बोला है और ये मांगा गया है कि किन विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का जो हाल है वो थोड़ा सा खस्ता दिखाई दे रहा है। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के तमाम शीर्ष नेता जो हरियाणा को रिप्रेजेंट करते हैं वो इस तैयारियों में लग चुके हैं कि कौन सी ऐसी सीटें हैं जहां से इस बार भारतीय जनता पार्टी को बड़ा नुकसान हो रहा है।
जी।
अब जो रिपोर्ट बनकर सामने आएगी वो अमित शाह को और केंद्रीय नेतृत्व को सौंपी जाएगी, तब देखना यह होगा कि भारतीय जनता पार्टी का इस पर क्या स्टैंड होने वाला है।
जी शहबाज, लेकिन भूपेंद्र सिंह हुड्डा को का जो ये मानना है कि कांग्रेस यहाँ पे अकेले चुनाव लड़ सकती है और जीत भी सकती है, इसलिए गठबंधन के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं। तो क्या कहीं ना कहीं ये किसान ही मेन मुद्दा है, क्योंकि उन्हें पता है कि किसान और बेरोजगारी की वजह से जब भाजपा से लोग परेशान हैं तो भाजपा तो वहां पे कहीं दिखेगी ही नहीं। यही उनका ये अंदेशा है कि इसी वजह से हम जीत सकते हैं वहां।
जी, कई मुद्दे ऐसे हैं जो कांग्रेस के पक्ष में इस वक्त नजर आ रहे हैं, क्योंकि बेरोजगारी की अगर बात की जाए तो नीचे तबके के साथ राहुल गांधी की जो लगातार मुलाकातें हो रही हैं, कहीं ना कहीं वो उनके पक्ष में माहौल को बनाते हुए देखी जा रही हैं। अगर बात सिर्फ हरियाणा चुनाव तक ही सीमित नहीं है, बल्कि कई अन्य राज्यों में भी चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में कांग्रेस के पक्ष में लगातार हर तरफ माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इतने सालों से हर स्टेट में अपना जो है जमाए हुए थी और इतने आसानी से वो हार मानने वाली पार्टी नहीं है, बहुत मजबूत संगठन है। और उनके आरएसएस भी इसको लेकर एक मीटिंग अभी हाल ही में जो चल रही थी, उस मीटिंग में ये आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर आरएसएस ने प्लानिंग की है। बहरहाल जो भी है, इन चार विधानसभा जो चार राज्यों में विधानसभा होने हैं, इनको लेकर बीजेपी एक खास प्लानिंग की तैयारी में दिखाई दे रही है।
जी
अब देखने वाली बात यह होगी कि भारतीय जनता पार्टी इन चार राज्यों में से कितने राज्य अपने झोली पे वापस लेकर आती है।
जी जी शहबाज, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो वहीं बहराइच में आदमखोर भेड़िए का आतंक लगातार जारी है। हर रोज भेड़िए किसी न किसी को अपना शिकार बना रहे हैं। दूसरी तरफ शासन प्रशासन अपनी पूरी ताकत लगा।